मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे उपनिशदों का एक जीवन मंत्र है चरईवेती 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 आपने भी इस मंत्र को जुरूर सुना होगा इसका आर्थ है चलते रहो चलते रहो ये मंत्र हमारे देश में इतना लोगपुरिय इसलिए है क्योंकि सतत चलते रहना गती सिल्फ बने रहना ये हमारे स्वभाव का हिस्सा है एक राष्ट के रुप में हम हजारों सालों की विकास यात्रा करते हुए यहां तक पहुंचे हैं एक समाज के रुप में हम हमेशा नए विचारों, नए बडलावों को स्विकार करके आगे बढ़ते आए हैं इसके पीछे हमारी सांसकुर्तिक गतिशिल्ता और यात्राओं का बहुत बड़ा योगदान है इसलिए तो हमारे रुशियों मुन्यों ने तिरसी यात्रा जैसी धार्मिक जिम्मेदारियां हमें सौपी थी अलग-अलग तिरसी यात्राओं पर तो हम सब जाते ही है आपने देखा है कि इस बार चारधाम यात्रा में किस तरह बड़ी संख्या में स्रध्धालू सामिल हुए हमारे देश में समय समय पर अलग-अलग देव यात्राएं भी निकलती है देव यात्रा यानि जिसमें केवल स्रध्धालू ही नहीं बलकि हमारे भगवान भी यात्रा पर निकलते हैं अभी कुछी दिनों में एक जुलाई से भगवान जगनाद की प्रसिद्ध यात्रा शुरू होने जा रही है ओडिशा में पूरी की यात्रा से तो हर देश्वासी परिचीत है लोगों का प्रयास रहता है कि इस अवसर पर पूरी जाने का सौभागे मिले दूसरे राज्यों में भी जगनाद यात्रा खूब दुमधाम से निकाली जाती है भगवान जगनाद यात्रा अशार्ड महिने की दृतिया से शुरू होती है हमारे ग्रंतों में आशार्डस्य लोकों में बरणन मिलता है गुजरात के अमदाबाद में भी हर बर्ष अशार्ड दृतिया से रथ्यात्रा चलती है मैं गुजरात में था, तो मुझे भी हर वर्ष इस यात्रा में सेवा का सौभागे मिलता था आशाड दितिया जिसे आशाडी बीज भी कहते हैं, इस दिन से ही कच्छ का नवर्ष भी शुरू होता है मैं मेरे सभी कच्छी भाईयों बेहनों को नवर्ष की शुब कामनाय भी देता हूँ मेरे लिए इसलिए भी ये दिन बहुत खास है, मुझे आशाड दितिया से एक दिन पहले यानि आशाड की पहली तिची को हमने गुजरात में एक संस्क्रित उत्सव की शुरुवात की थी जिसमें संस्क्रित भाषा में गीत, संगीत और संस्क्रितिक कारकम होते हैं इस आयोजन का नाम है आशाड रष्ष प्रथम दिवसे उत्सव को ये खास नाम देने के पीछे भी एक बज़े हैं दरसल संस्क्रित के महान कभी कालिदास दे आशाड महिने से ही वर्षा के आगमन पर मेग दूतम लिखा था मेग दूतम में एक श्लोग है आशाड रष्ष प्रथम दिवसे मेगम अस्लिष्ट सानुम से लिप्टे हुए बादल यही श्लोग इस आयोजन का आधार बना साथियों अमदाबाद हो या पूरी भगवान जगनात अपनी स्यात्रा के जरिये हमें कई गहरे मानविय संदेश भी देते हैं भगवान जगनात जगत के स्वामी तो है यह लेकिन उनकी यात्रा में गरीबों वन्चीतों की विशेश भागिदारी होती हैं भगवान भी समाज के हर वर्ग और व्यक्ति के साथ चलते हैं ऐसे ही हमारे देश में जितनी भी यात्राएं होती हैं सब में गरीब अमीर उन्च नीच ऐसे कोई भेदभाव नजर नहीं आते हैं सारे भेदभाव से उपर उठकर यात्रा ही सर्वोपर ही होती हैं जैसे कि महाराष्ट में पंधरपूर की यात्रा के बारे में आपने जुरूर सुना होगा पंडरपूर की आत्रा में कोई भी न बड़ा होता है न छोटा होता है हर कोई वारकरी होता है भगवान विठल का सेवक होता है अभी चार दिन बाद ही 30 जुन से अमरनाथी आत्रा भी शुरू होने जा रही है पुरे देश से सरधालू अमरनाथ यात्रा के लिए जमू कश्मीर पहुंचते हैं। जमू कश्मीर के स्थानिय लोग उतनी ही सरधा से इस यात्रा की जिम्यदारी उठाते हैं और तीस यात्रीयों का सयोग करते हैं। साथ्यों दक्षिन में ऐसा ही महत्व सब्रिमाला यात्रा कभी है सब्रिमाला की पहडियों पर भगवान अयप्पा के दर्शन करने के लिए यह यात्रा तब से चल रही है जब यह रास्ता पूरी तरह जंगलों से घिरा रहता था आज भी लोग जब इन यात्राओं में जाते हैं तो उसे धार्मिक अनुस्ठानों से लेकर रुकने ठहरने की व्यवस्ता तक गरीबों के लिए कितने अवसर पएदा होते हैं यानि ये यात्राएं प्रत्यक्ष रुप से हमें गरीबों के सेवा का अवसर देती हैं और गरीब के लिए उतनी ही हितकारी होती हैं इसलिए तो देश भी अब आध्यात्मिक यात्राओं में स्रधालूं के लिए सुविधाय बढ़ाने के लिए इतने सारे प्रयास कर रहा है। आप भी ऐसी किसी यात्राओं पर जाएंगे तो आपको अध्यात्म के साथ साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भी दर्शन होंगे।